दोस्तों लड़कियों पर ध्यान देने की बजाए अपने लक्षियों पर ध्यान के इंद्रित कीजिए क्योंकि पांच साल बाद कोई ये नहीं पूछेगा कि आपकी गर्ल फ्रेंड है या नहीं बलकि ये पूछेंगे कि आप क्या करते हैं और कितना कमाते हैं नमसकार दोस्तों मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल पर हारदिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का यह जोतिश कार्यकरम मेश राशी वाले लोगों के लिए बहुत खास है मैं आपको अप्रेल दो हजार चौबीस के मेश राशी के मासिक राशिफल के बारे में बताऊंगा मेश राशी वालों के लिए अप्रेल दो हजार चौबीस कैसा रहेगा ये सभी प्रशनों के जवाब आपको मिलेंगे मैं आपके स्वास्थ्य, शिक्षा, प्रेम, वैवाहिक जीवन, भाग्य, करियर और व्यवसाय के बारे में बहुत विस्तार से बताऊंगा मैं न तो नकारात्मक और नहीं सकारात्मक बलकि बिल्कुल सटीक जानकारी आपको दूँगा मैं आपके सामने ही समझा कर अच्छी तरह से सब कुछ समझाऊंगा आपको भी ध्यान पूर्वक सुनना होगा यह कार्यकरम जन्म राशी और चंद्र राशी पर आधारित है दोस्तों, यानि की मून साइन पर अगर आप अपनी जन्म कुंडली का विशलेशन करवाना चाहते हैं तो नंबर केवल चैनल के वीडियो की स्क्रीन में दिया गया है अगर कोई आपके कमेंट्स में रिपलाई करता है तो एक बार जाच कर लेना कि वह स्कैम तो नहीं है चलिए, अब जानते हैं अप्रेल दो हजार चौबीस के लिए मेश राशी का वीडियो वीडियो के अंत में मैं आपको अचू कुपाय बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए जब अप्रेल महीना शुरू होगा तब आपकी मेश राशी में नव ग्रहों की यह स्थिती होगी जैसा कि यहां दिखाया गया है आपके पहले भाव में बुद्ध और गुरु होंगे आपके छठे भाव में केतू होगा और आपके बारहवें भाव में सनी विराजमान रहेंगे राहू, शुक्र और सूर्य आपके ग्यारहवें भाव में हैं सनी और मंगल भी ठीक हैं यह सब लिखा हुआ है यहां पर 14 अप्रेल को सूर्य मेश राशी में परिवर्तन करेंगे 24 अप्रेल को मंगल मीन राशी में आएंगे 25 अप्रेल को शुक्र मेश राशी में प्रवेश करेंगे सबसे पहले आपका स्वास्थे जान लेते हैं आपको ध्यान पूर्वक सुनना होगा जल्दबाजी में नहीं, सबसे पहले आपका स्वास थे दोस्तों, पहला भाव हमारे रोग प्रतिरोधक शमता का होता है पहले भाव के स्वामी कौन होते हैं, आपको पता होना चाहिए आपके पहले भाव के स्वामी मंगल है और मंगल आपके ग्यारहवें भाव में है ग्यारहवां भाव कुंडली का अच्छा माना जाता है ये खराब नहीं होता ग्यारहवां भाव लाब और आयका होता है लेकिन 24 अप्रेल को मंगल बारहवें भाव में जाएंगे दोस्तों, 24 अप्रेल से मंगल राहू का अंगारक दोश बनने वाला है इसका मतलब है कि 24 अप्रेल के बाद आपको अपने स्वास्थय का खास ध्यान रखना होगा 24 अप्रेल से पहले आपका स्वास्थय अच्छा रहेगा उस दोरान आप में बड़े सपने और नए विचार आएंगे लेकिन स्वास्थय भी ठीक रहेगा 24 अप्रेल के बाद जब मंगल बारहवें भाव में जाएगा तब स्वास्थय में थोड़ी गड़बड़ी आ सकती है क्योंकि बारहवां भाव अस्पताल से जुड़ा हुआ है विद्यार्थियों की पढ़ाई पर भी इसका असर पड़ेगा पंचम भाव पढ़ाई और अध्ययन से संबंधित है सूर्य और राहु इस समय बारहवें भाव में हैं जिससे पढ़ाई पर भी असर पड़ सकता है शुक्र भी उनहीं के साथ है इसलिए विद्यार्थियों को भी सावधान रहना चाहिए दोस्तों, जब तक सूर्य और राहु का ग्रहन दोश है तब तक पढ़ाई को लेकर सावधानी बरतनी चाहिए जब भी सूर्य और राहु एक साथ होते हैं वे ग्रहन बनाते हैं 14 अप्रेल तक सूर्य राहु का यह ग्रहन दोश रहेगा इस दोरान आपको अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित रखना चाहिए और उसे हलके में नहीं लेना चाहिए लेकिन 14 अप्रेल के बाद जब सूर्य आपके प्रथम भाव में प्रवेश करेगा तब आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी रहेगी आपके परीक्षा और प्रवेश परीक्षाएं अच्छी रहेंगी क्योंकि सूर्य का प्रथम भाव में होना बहुत ही अच्छा माना जाता है इसलिए 14 अप्रेल के बाद आपको पढ़ाई में बहुत सफलता मिलेगी मित्र अप्रेल 2024 में आपके प्रेम संबंधों के बारे में बात करते हैं पांचवा भाव पढ़ाई और प्रेम का भाव होता है मैंने बताया था कि यहां सूर्य स्वामी ग्रह है और वे राहू के साथ बैठे हैं इसका अर्थ है कि रिष्टे में चलने के लिए दूसरे की बात माननी पड़ेगी सूर्य के साथ राहू और शुक्र का होना दूसरे व्यक्ति के मूडी स्वभाव को दर्शाता है न की आपका जब सूर्य के साथ राहू बैठते हैं तो वे दूसरे में संदेह और गलत फहमी पैदा कर सकते हैं राहू एक छाया ग्रह है जो भ्रम पैदा करता है ये आपके रिष्टे में कहीं न कहीं असमंजस ला सकता है ये दशा 14 अप्रेल तक रहेगी लेकिन जैसे ही सूर्य यहां आएंगे वो पहले घर में ट्रांजिट कर लेंगे ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा इससे वो अपनी गलती को मानेंगे और स्वीकार करेंगे कहीं न कहीं आपका प्यार भरा रिष्टा भी बहतर दिखाई देगा लेकिन आपको भी अपना गुसा कुछ कंट्रोल करना होगा वैवाहिक जीवन की बात करें तो दोस्तों सातवें घर में विवाह का स्वामी बनता है आपका शुक्र 25 अप्रेल तक 12 अप्रेल तक बारहवें घर में है जो अच्छा माना जाता है इससे मैं देख रहा हूँ कि आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा अगर आप अपने जीवन साथी के साथ विदेश यात्रा, धार्मिक यात्राएं या कोई बड़ी परिवार नियोजन जैसी बड़ी योजनाएं कर सकें तो बहुत अच्छा रहेगा इस महीने ओवरोनल अच्छा रहेगा क्योंकि 25 अप्रेल तक शुक्र मीन राशी में एक्जाल्टिड अवस्था में है हालांकि मंगल और शुक्र के बीच बारहवां कनेक्शन है इसका मतलब है कि आपके जीवन साथी के विचार आपसे अलग हो सकते हैं वैचारिक मतभेद तो होंगे लेकिन ओवरोनल वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा सबसे महत्वपूर्ण विशय भाग्य, करियर, व्यापार और दोस्तों का है भाग्य का स्थान नवम भाव होता है और करियर का दशम भाव आपके यहां सनी और गुरु पहले भाव में है पूरे अप्रेल में गुरु यहीं रहेंगे एक मई को गुरु की राश्य परिवर्तन होगा लेकिन अप्रेल में गुरु पहले भाव से आपके भाग्य, करियर और व्यापार को मजबूत करेंगे दोस्तों, आपका भाग्य बहुत अच्छा है क्योंकि आपके नवम भाव, नाइंथ हाउस, पर किसी भी पाप ग्रह का प्रभाव नहीं पड़ रहा है न तो सनी और नहीं राहू आपके नवम भाव को देख रहे हैं आपका नवम भाव पूरी तरह से स्ट्रॉंग है आपके गुरु भी अपने मित्र के घर के केंदर में बैठ कर अपने नवम भाव को देख रहे हैं इसलिए आपका भाग्य अच्छा है जब भाग्य अच्छा होता है तो शुभ कार्य, मंगलिक कार्य, अच्छे काम, नए काम की शुरुवात, पार्टनर्शिप, इन्वेस्टमेंट, शेर मार्केट, स्टॉक मार्केट आदी में सफलता मिलती है जो भी आपके प्रश्न भाग्य से संबंधित हैं उनके लिए मेरा उत्तर है कि आपके लिए यहां प्रैक्टिकल के गुरु बहुत अच्छी स्थिती में बैठे हैं आपको इसका लाब उठाना चाहिए क्योंकि भाग्य आपका साथ दे रहा है इस महीने की बात करें तो करियर और कार्यक्षेत्र के लिहाज से भी स्थिती अनुकूल है दोस्तों, दस भाव करियर का दसवा घर होता है सनी आपके ग्यारहवें भाव में विराजमान हैं जो आपके स्वराश्य के घर में है मंगल के साथ सनी आपको बहुत तकनीकी बना देते हैं वे आपको हार्ड वर्क करने के साथ साथ स्मार्ट वर्क करने की प्रेरणा देते हैं ताकि आप सभी का ध्यान आकरशित कर सकें जब सनी और मंगल ग्यारहवें भाव में बैठते हैं तो ऐसा होता है क्योंकि 11 भाव इच्छाओं का भाव होता है इससे व्यक्ति अपने काम से बहुत आकरशन पैदा करता है खासकर IT, इंजीनियरिंग या अन्य तक्नीकी क्षेत्रों में यदि आप डिफेंस में काम करते हैं या आयात निर्यात का कारोबार करते हैं तो सनी और मंगल आपके लिए बहुत अच्छे हैं क्योंकि मंगल 24 अप्रेल तक यहां रहेंगे अप्रेल माह में आपके लिए प्रमोशन के अवसर खुल सकते हैं आप अपने कार्य प्रदर्शन और प्रतिभा से वरिष्ठों का ध्यान आकरशित कर सकते हैं व्यवसाय की बात करें तो शुक्र आपके लिए अनुकूल स्थिती में हैं 25 अप्रेल के बाद आपका व्यवसाय अच्छा रहेगा और दैनिक आय में व्रिध्धी होगी क्योंकि शुक्र प्रतम भाव में जाएंगे मेरी सलाह है कि आप प्रति दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें चंद्र बीज मंत्र का जाप करें और उगते हुए सूर्य को अर्ग्य दें आशा करता हूँ यह जानकारी आपके लिए उप्योगी होगी आप सभी पर श्री सीता राम जी की कृपा बनी रहे